Hello everyone, hope you are all fine. So सब अच्छे से होंगे। सो, आज हम देखेंगे हमारे पास जो टॉपिक रहेगा वो है Jammu and Kashmir current affairs 2024 की, जिसमें हमने ऑलरेडी पार्ट फर्स्ट जो था वो डिस्कस किया था, जिसमें हमने नवंबर से लेकर फेब तक 2024 पार्ट फर्स्ट, और आज उसी पार्ट सेकंड उसी का आगे कंटिन्यू करते हैं हम। जैन और फेब की वहाँ पे CURRENT AFFAIRS कवर करेंगे, उसके बाद पार्ट थर्ड जाएगा उसमें हम कवर कर देंगे अप टू फेब 2024 तक जो भी CURRENT AFFAIR होगी Jammu & Kashmir से रिलेटेड बहुत ही कम होती है, एक दो बार इसको पढ़ लेना अच्छे से, बहुत बार यहाँ से एक दो तीन चार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कभी यहाँ तक के फाइव टू सिक्स क्वेश्चन भी यहाँ से डायरेक्टली आपको किसी भी एग्जाम में जे एंड के के जो भी एग्जाम्स होंगे वहाँ पे पूछे जाते हैं। हम Supervisor की बात करें, डेट्स तो उन्होंने निकाल दी हैं, टेंटेटिव डेट आपको मिल गई होगी, ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून से आपके एग्जाम्स कंडक्ट करेगी जे JKSSB जो Supervisor का होगा, या बाकी एग्जाम्स हैं उनकी डेट्स भी आ गई हैं। और इसी तरह से पटवारी की बात करें तो उसका सबसे पहले जो आपने सब्जेक्टिव जो रिटर्न दिया हुआ है उसका रिजल्ट भी आ, कुछ विद इन वीक्स आपको मिल जाएगा। सो उसके बाद आपका उसका ऑब्जेक्टिव टाइप जो होगा, आपका जो मेरिट बेस्ड जो टेस्ट होगा वो होगा। सो जो भी एग्जाम्स हैं, चाहे Jammu & Kashmir police constable की जो पोस्ट होंगी उनके लिए भी, तो सभी एग्जाम्स जो भी हैं जे एंड के के रिलेटेड वहाँ पे CURRENT AFFAIR एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। सो आज हम उसे कवर करते हैं। इसकी का पार्ट सेकंड जो होगा, सो जैन एंड फैब 2024 जो है उसकी CURRENT AFFAIRS Jammu & Kashmir से। सबसे पहले बात करें तो यहाँ पे पीएम, पीएमवीवाई एक योजना लॉन्च की गई, प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना जिसे बोलते हैं। देखो ये योजना क्या थी, सबसे पहले इस योजना की बात करें, इस योजना में हैंड वर्क यानी हाथ से जो काम किया जाता है, क्राफ्ट वर्क जो था उस पे फोकस किया गया। इस योजना को लॉन्च किया गया Jammu & Kashmir में कब, सेकेंड ऑफ जैन 2024, यानी सेकेंड जैन 2026 में Jammu & Kashmir में प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना लॉन्च की गई। और ये योजना किससे रिलेटेड थी, जो भी आपका क्राफ्ट वर्क होता है, हैंड वर्क होता है, उसी के रिलेटेड। अब देखो इस योजना में क्या था, इसमें सबसे पहले जो यहाँ के जो ट्रेनीज थे from the Jammu and Kashmir, उन्हें फोकस किया गया किस क्राफ्ट पे। ये क्वेश्चन आपको एग्जामिनर इस तरह से फ्रेम कर सकता है कि जो फर्स्ट बैच था फ्रॉम Jammu & Kashmir का, जो ट्रेनीज जिनको ये ट्रेनिंग दी गई इसके अंदर, उनको किस क्राफ्ट पे फोकस किया गया, वो था दर्जी क्राफ्ट। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, दर्जी क्राफ्ट जो था उस पे फोकस किया गया। यहाँ पे क्या होता है, इस योजना के अंडर जो भी आ, हमारे पास इन्हें क्या होता है, इनको फाइनेंशियल सपोर्ट मिलती है। इन्हीं इनको पर डे आप इस के अंदर जो भी ट्रेनीज होंगे उनको 500 रुपीज़ दिया जाता है और एक महीने के बाद जब इनकी ट्रेनिंग कंप्लीट होती है दे विल गेट ए, इनको मिलेगा वहाँ पे फ्री टूल किट जो कि पंद्रह हज़ार रुपये की एक किट होती है वो भी इन्हें दी जाती है। तो ये चीज़ याद रखना, Jammu & Kashmir के रिलेटेड ये योजना बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। सो नेक्स्ट देखते हैं हम आगे। रिसेंटली uh, क्या हुआ कि stadium in the Baramulla district has been renamed after the home C D S Bipin Rawat. याद रखना यहाँ पे बारामूला में एक स्टेडियम था आज़ादगंज में, उस स्टेडियम का नाम चेंज करके एक इंडिया के एक चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के नाम से रखा गया जिनका नाम था बिपिन रावत। यानी अब इस स्टेडियम का नाम क्या रखा गया है, बिपिन रावत स्टेडियम। पूछ सकता है ये स्टेडियम किस डिस्ट्रिक्ट में है, ये डिस्ट्रिक्ट बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है Jammu & Kashmir के। और जो बिपिन रावत थे ये इनकी रिसेंटली, अ, कुछ एक साल पहले इनका, अ, प्लेन क्रैश हो गया था, तो उसमें 15 मेंबर्स थे, वो सारी सबकी डेथ हो गई थी वहाँ पे, इनकी फैमिली के पूरे जो भी थे उसमें, अ, डेथ हो गई थी। तभी इनके नाम से रखा गया बारामूला स्टेडियम का नाम chief of defence staff Bipin Rawat stadium, ठीक है ना। सो नेक्स्ट हमारे पास है, अ, प्रोजेक्ट बीकन की बात करते हैं। तो ये बीकन प्रोजेक्ट जो है इसे कौन चलाता है, इसको कौन अंडरटेक करता है, इसको करती है बी आर ओ। कौन करता है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो बीकन प्रोजेक्ट Jammu & Kashmir में कौन अंडरटेक कर रहा है, बी आर ओ। और इस बीकन, अ, जो प्रोजेक्ट है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, देखो इसका ऑब्जेक्टिव ये है to connect the Amarnath shrine. जो अमरनाथ श्राइन जो आपकी, अ, आपको मिलेगी पहलगाम में, सोनमर्ग में, इसको कनेक्ट करना किसके साथ, बालतल के साथ। तो इसको बीकन प्रोजेक्ट के अंदर कंप्लीट किया जाएगा, अमरनाथ श्राइन को बालतल जो एरिया ऑफ सोनमर्ग है उससे कनेक्ट किया जाएगा। Rajasthan is set to receive hydroelectric power from which of the hydroelectric plant in Jammu and Kashmir? Ratle, Kishtwar. देखो, जा-, या इस तरह से क्वेश्चन एग्जामिनर फ्रेम करेगा कि Jammu & Kashmir में एक पावर प्रोजेक्ट है, उस पावर प्रोजेक्ट से बाहर के एक किसी स्टेट जो होगी वो पावर प्रोजेक्ट जो होगी किसी स्टेट का, वो यहाँ से क्या करेगी, यहाँ से हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को पावर को रिसीव करेगी। वो राजस्थान स्टेट है और यहाँ के किस प्रोजेक्ट से इसे पावर दिया जाएगा वो है रैटल पावर प्रोजेक्ट। ये आपको का-, किस डिस्ट्रिक्ट में मिलता है, इस तरह से भी क्वेश्चन बना सकता है। ये आपको किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में बन-, मिलता है और इसकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी कितनी है ये चीज़ भी याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। 850 मेगावाट, ये इसकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। तो इस रैटल पावर प्रोजेक्ट से बाहर राजस्थान की जो स्टेट है उसको यहाँ से पावर दिया जाएगा। और ये रैटल पावर प्रोजेक्ट जो है ये किस रिवर पे पड़ता है? रिवर चनाब पे। तो ये किस रिवर पे है? चनाब पे। सो नेक्स्ट गोले मेला की बात करते हैं। जी ओ एल ए गोले मेला। गोले मेला क्या है? गोले मेला को ऑर्गेनाइज किया गया एट जगन्नाथ टेंपल। जगन्नाथ टेंपल कहाँ पे है? ये उधमपुर डिस्ट्रिक्ट जो Jammu & Kashmir का है वहाँ पे है, और इसको वहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया गोले मेला को, ठीक है ना। कभी पूछ सकते हैं कि किस डिस्ट्रिक्ट में ऑर्गेनाइज किया गया। नेक्स्ट, अवाम से अवाम से अवाम के लिए ये एक ग्रीवेंस रिड्रेसल पोर्टल है, एक पोर्टल लॉन्च किया जिसे Jammu & Kashmir पुलिस ने लॉन्च किया इस पोर्टल को। इस पोर्टल का नाम है अवाम से अवाम के लिए। इस पोर्टल के अंदर जो आपके लोग होंगे उस एरिया के Jammu & Kashmir में, तो कोई भी प्रॉब्लम होगी, कोई भी ग्रीवेंस होगी, उसको उस पोर्टल में वो बता सकते हैं, रिड्रेस कर सकते हैं, ताकि जिससे Jammu & Kashmir पुलिस को उस चीज़ के बारे में पता चलेगा। सो पूछ सकता है किसने लॉन्च किया? Jammu & Kashmir पुलिस ने, अवाम से अवाम के लिए, ठीक है ना। So next, who is the currently Director General of Police in Jammu and Kashmir? Jammu and Kashmir के, अ, अंदर इस वक्त डीजी जिसे डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस कहते हैं वो कौन है? यहाँ पे उनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है 2024 में इस वक्त, वो है आर आर स्वेन। याद रखना उनका नाम है आर आर स्वेन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, अ, पीर, पीर टोपा विलेज ऑफ पुंछ। एक, अ, पुंछ के अंदर एक विलेज है, गाँव है, उसका नाम है Peer Topa village of Poonch, adopted as a model village under Sadbhavana initiative by Indian Army. Indian Army ने एक इनिशिएटिव शुरू किया, उस इनिशिएटिव का नाम था सद्भावना इनिशिएटिव। इस इनिशिएटिव के अकॉर्डिंगली उन्होंने क्या किया, एक विलेज था, म, पुंछ के अंदर, उसको अडॉप्ट किया और उस विलेज का नाम था पीर टोपा विलेज। उसे एज ए मॉडल विलेज के तौर पे अडॉप्ट किया गया इंडियन आर्मी ने। तो उसका नाम भी याद रखना, ये Jammu & Kashmir के रिलेटेड CURRENT AFFAIRS है। सो, इसी से क्वेश्चन बनता है इंडियन आर्मी के रिलेटेड कि हर साल इंडियन आर्मी यानी आर्मी डे को सेलिब्रेट किया जाता है फिफ्टींथ ऑफ जैन को। 15 जनवरी को हर साल इंडियन आर्मी आर्मी डे को सेलिब्रेट किया जाता है।
नेक्स्ट, ऑपरेशन सर्वशक्ति बहुत इंपॉर्टेंट है। ये Jammu & Kashmir के अंदर ये ऑपरेशन लॉन्च किया गया था, ऑपरेशन सर्वशक्ति। सबसे पहली बात करें इसके बारे में, यहाँ से क्वेश्चन क्या फ्रेम कर सकता है एग्जामिनर, इनिशिएटिव ऑफ ये किसने लॉन्च किया, इंडियन आर्मी में। एक चीज़ ये याद रखना, इसका, इसको कहाँ पे लॉन्च किया गया, carried operation on both sides of Pir Panjal, इन्हीं पर पीर पंजाल के इस साइड भी और उस साइड, दोनों साइड्स पे ये अपने ऑपरेशंस को कैरी करेगा ऑपरेशन सर्वशक्ति। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था इस ऑपरेशन के, इसमें क्या चीज़ की जाएगी, यानी टेररिज्म को, टेररिज्म को कॉम्बैट किया जाएगा, कम किया जाएगा, रोका जाएगा अंडर ऑपरेशन सर्वशक्ति, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट अनारदाना from which district of the Jammu and Kashmir got GI tag, यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग जो दिया गया, एक अनारदाना है, जंगली यानी वाइल्ड पोमीग्रेनेट है, उसको दिया गया है और वो Jammu & Kashmir के किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता है, वो है रामबन से। यही चीज़ याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। Next, under which mission of C S I R, C S I R का कौन सा मिशन है, has the purple revolution taken place, यानी जिसके अंडर पर्पल रेवोल्यूशन को आ, बनाया गया, पर्पल रेवोल्यूशन को किया गया। देखो सी एस आई आर का सबसे पहले फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। C S I, C S I R मतलब हो गया council of scientific industrial research, council of scientific industrial research. इसका एक मिशन था जिसके अंडर पर्पल रेवोल्यूशन को किया गया, उस मिशन का नाम था अरोमा मिशन। ये चीज़ याद रखना, उसका क्या नाम था, अरोमा मिशन। अब पर्पल रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड होता है, मैंने आपको पहले भी ये कवर किया हुआ है करंट में। पर्पल रेवोल्यूशन का मतलब हो गया लेवेंडर कल्टीवेशन। किसकी, लेवेंडर कल्टीवेशन। इसको कल्टीवेट किया जा, किया जाता है फॉर अरोमा के लिए। By when the Supreme Court of India directed election commission, यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने क्या काम किया, इलेक्शन कमीशन को ये डायरेक्शंस दी कि आप Jammu & Kashmir के अंदर असेंबली इलेक्शंस को करवाओ, यानी एक डेडलाइन डेट दी गई है, उस डेट कब तक, यानी सितंबर थर्टी 2024, यानी 30 सितंबर 2026 तक सुप्रीम कोर्ट ने Jammu and Kashmir election commission of India को ये डायरेक्शन दी है कि आप यहाँ पे असेंबली इलेक्शंस करवाओ थर्टी सितंबर 2024। जो इलेक्शन कमीशन होती है ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है, यही इलेक्शंस यहाँ पे करवाती है। सो आज जो इलेक्शंस चल रहे हैं पार्लियामेंट्री इलेक्शंस, तो यहाँ पे सारा काम जो होता है वो इलेक्शन कमीशन का होता है। उसने डायरेक्शंस दी हैं कि आप यहाँ पे Jammu & Kashmir के अंदर अब असेंबली इलेक्शंस भी करवाओ थर्टी सितंबर 2024 से पहले पहले।
Next, India selfie point बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ में था Jammu & Kashmir में। इंडिया सेल्फी पॉइंट, जो इंडिया सेल्फी पॉइंट है ये एक इनिशिएटिव है टेकन बाय इंडियन आर्मी में। इस इंडियन आर्मी आर्मी ने इसे, इस इनिशिएटिव को टेकअप किया गया है नियर उड़ी। उड़ी जो है वो बारामूला डिस्ट्रिक्ट के अंदर तहसील पड़ती है, एलओसी के नज़दीक है ये। तो वहाँ पे एक सेल्फी पॉइंट जो है उसे इंडियन आर्मी ने बनाया है और इसे इंडियन आर्मी को गिफ्ट किया गया बाय रुबल नगी ने। क्या नाम था उसका? रुबल नगी। रुबल नगी एक आर्टिस्ट हैं, इनकी एक बुक आती है, उस बुक का नाम है द स्लम क्वीन। ये चीज़ें याद रखना, डायरेक्ट एग्जामिनर क्वेश्चन कभी-कभी क्या होता है कि वो डीपली उसी आ, कोई भी ऐसा पॉइंट होगा ना आपके रिलेटेड करंट अफेयर का, तो उसी को रिलेट के उसी, उसी के बारे में दूसरा क्वेश्चन फ्रेम कर सकता है। जैसे कि इंडियन सेल्फी पॉइंट जो था वो Jammu & Kashmir current affair में था, कहाँ पे है? उड़ी के अंदर है, और इसे इंडियन आर्मी को गिफ्ट किसने किया है? रुबल नगी ने। अब रुबल नगी कौन है? एक आर्टिस्ट हैं और इनकी बुक का नाम भी याद रखना स्लम क्वीन। इसी तरह से एक शीतल देवी हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पैरा एथलीट हैं, यानी इनके बाजू नहीं हैं, ये अपनी एक आर्चरी, आर्चरी चलाती हैं, यानी अपनी पाँव से ये चलाती हैं, इनके हाथ नहीं हैं। So got the best youth athlete award at the fourth Asian award, यानी जो फोर्थ एशियन अवार्ड थी फ्रॉम Jammu & Kashmir से शीतल देवी हैं, इनको मिला है youth athlete award at Asian awards में। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी नेशनल लेवल एग्जाम्स के लिए भी और Jammu & Kashmir के रिलेटेड भी कोई भी एग्जाम होगा वहाँ से ये पूछा जाएगा क्वेश्चन। सो नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे है, according to snow leopard population assessment report, which state UT in India has maximum population of snow leopard? जो snow leopard population assessment report आई उसके accordingly Jammu & Kashmir, sorry India के अंदर किस स्टेट या किस यूटी के अंदर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन स्नो लेपर्ड्स की है? सो वो पॉपुलेशन दिखाएगी लद्दाख के अंदर सबसे ज़्यादा है, 477 नंबर है स्नो लेपर्ड्स का। अगर Jammu & Kashmir की बात करें तो जस्ट 9 ही स्नो लेपर्ड्स यहाँ पे देखने को मिले। सो लद्दाख है। और जो snow leopard population assessment report होती है इसको जो कोऑर्डिनेट करता है नेशनल लेवल पे वो है wild life institute of India, इसको कोऑर्डिनेट करता है। ये चीज़ें याद रखना, डायरेक्ट एग्जामिनर पूछता है। उसके बाद next Arogya, Arogya doctor on wheel, देखो ये क्या है, Arogya doctor on wheel telemedicine mobile unit, एक यूनिट है telemedicine mobile unit launched by doctor Jitendra Singh ने इसे लॉन्च किया फ्रॉम उधमपुर से, यानी उधमपुर जो जम्मू का डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से लॉन्च किया गया टेलीमेडिसाइन मोबाइल यूनिट, उसका नाम है आरोग्य डॉक्टर ऑन व्हील। और उसको कहाँ से लॉन्च किया गया? उधमपुर डिस्ट्रिक्ट से from by doctor Rajendra Singh.
Next, Khelo India winter games की बात करें तो जो इसका फोर्थ एडिशन होगा वो गुलमर्ग के अंदर हेल्ड किया जाएगा इस बार 2024 में। और वहाँ पे वो जो fourth Khelo India winter games are open to athletes from which age group, यानी किस एज ग्रुप से उनको अब ओपन कर दिया गया है, अंडर 17 से इनको, इस एज ग्रुप से इनको क्या किया गया, ओपन किया गया। और जो फोर्थ वाला एडिशन होगा वो कहाँ पे होगा, गुलमर्ग के अंदर होगा, जो कि बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है। सो यहाँ तक हमारा जो ये पार्ट सेकंड था इसका जम्मू पार्ट फर्स्ट हमने नवंबर टू फरवरी तक कंप्लीट किया है, उसमें पार्ट सेकंड ये है, उसके बाद पार्ट थर्ड में हमारा फेब तक पूरा कंप्लीट हो जाएगा करंट अफेयर। सो हमारा वीडियो आज यहीं तक कंप्लीट होता है। और जो भी इस चैनल पे फर्स्ट टाइम देख रहा है उस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करे ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड होता है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले। और हमारे Telegram channel को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। सो मिलते हैं कल। ओके, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।